Hello friends, myself dr sunil tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम जानेंगे, आज हम डिस्कस करेंगे हमारे जो आर्मी एस्पिरेंट जो ब्रदर्स हैं, जो आर्मी में जाने, जो जाना चाहते हैं, उनके लिए refer point of the ENT कि कौन-कौन से जो है पॉइंट हैं जिनके लिए उनको आर्मी में रेफ़र किया जाता है। दोस्तों, बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक ऐसे उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलता रहे। दोस्तों, जो आर्मी में जाना चाहता है उसको जो है वो आपको ये पता है कि मेडिकल में हमारे को फिट होना है। दोस्तों, वहाँ पे जो है एक एग्ज़ाम के बाद एक मेडिकल एग्जामिनेशन होता है जिसमें पूरी बॉडी का एग्जामिनेशन होता है। आज हम ऐसे बात करेंगे ENT रेफरल पॉइंट की, ENT के रिगार्डिंग आपकी क्या-क्या फिटनेस होना चाहिए। दोस्तों, ENT मतलब ईयर, आपका nose एंड आपका थ्रोट। दोस्तों, जो मोस्टली जो हमें ओपीडी में देखने को मिलता है, जो हमारे पास जो बच्चे जो आर्मी से जो रेफ़र होके आते हैं, जो रेफरल पॉइंट दिया जाता है वो अमूमन जो है वो ईयर और nose में मोस्ट कॉमन दिया जाता है। थ्रोट में बहुत कम जो है लोग हैं जिनके रिगार्डिंग उनको दिया जाता है। सो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं ईयर में क्या रेफर पॉइंट है। दोस्तों, अगर हम बाहर से बात करते हैं तो वो सबसे पहले तो ये पिन्ना की जो स्ट्रक्चर है ये आपकी नॉर्मल होनी चाहिए। अगर कोई पेशेंट की एनोस्मिया है, बेसिकली एनोस ये माइक्रोशिया है, या बाहर का पिन्ना का आकार छोटा है, उसको भी बहुत बार जो है रेफर दे दिया जाता है। या फिर जो हमारा बाहर का जो कान है और जो हमारा पर्दा है उसके बीच का ये होल है, बहुत बार इसकी स्टेनोसिस है या ये नैरो है, उसके कारण भी रेफर दिया जाता है। बट ये जो दोनों चीज़ें हैं ये दोस्तों अमूमन बहुत कम लोगों में मिलते हैं। जो मोस्ट कॉमन जो रेफर दिया जाता है वो हमारे पर्दे के अंदर प्रॉब्लम होती है, उसके कारण दिया जाता है। दोस्तों, गॉड ने हमारे को एक कान के अंदर एक टिश्यू की पतली लेयर है जिसको हम कान का पर्दा बोलते हैं। ये पर्दा जो है वो कान के अंदर की जो मिडल ईयर और इनर ईयर है, जिससे हमारे को सुनाई देता है, जहाँ पे हमारी सुनाई की हड्डियाँ होती हैं, जो सुनाई का सिस्टम होता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेयर बनाई है। और इस लेयर का काम होता है कि जब हम बोलते हैं सारी आवाज़ उससे टकराती है, उसमें कंपन बनते हैं, वो कंपन एक हड्डी और एक नस के थ्रू हमारे दिमाग को जाता है, दिमाग समझता है, अपन बात का जवाब देता है। तो दोस्तों, इस कान के पर्दे में क्या-क्या प्रॉब्लम है? पहला, इस कान के पर्दे में सपोज अगर कोई होल है, कान के पर्दे में बड़ा सारा छेद है, तो उसके कारण उनको रेफर दिया जाता है। क्यों रेफर देते हैं? क्योंकि अगर कान के पर्दे में होल है तो आपका वहाँ पे वाइब्रेशन नहीं होगा, वाइब्रेशन नहीं होगा तो you have a decrease hearing, आपको सुनाई कम देगा। दूसरा, आपके अंदर जो बाहर की जो एटमॉस्फेयर है उससे क्या उसका प्रोटेक्शन नहीं है। अगर आप नेवी में जाना चाहते हैं, आर्मी में जाना चाहते हैं, वहाँ लाउड साउंड होती है, फायरिंग होती है, तो आपका अंदर वाला कान मोर डैमेज होगा क्योंकि उसका प्रोटेक्शन नहीं है। इसलिए जो कान के पर्दे में जो छेद होता है उसको वो रेफर कर दिया जाता है। दूसरा, अमूमन जो कान के पर्दे में जो छेद होता है उसके कारण बार-बार जो है कान में इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
बार बार आपको पस फॉर्मेशन होता है। और बहुत बार क्या है कि जो हमारा अंदर वाला कान है, जैसे गाड़ी का इंजन होता है, वो कान भी वीक हो जाता है, जिससे बहुत बार क्या है हिसिंग साउंड या टिनाइटिस कान में डेवलप हो जाती है। दूसरा जो पॉइंट होता है जिसके कारण रेफर दिया जाता है, दोस्तों कान का पर्दा सही है, कोई उसमें छेद भी नहीं है, बट वो जो कान का पर्दा है उसकी बाहरी सतह पे अगर हम ओटोस्कोप से या एंडोस्कोप से देखते हैं तो उसमें बाहर सफ़ेद सफ़ेद धब्बे नज़र आते हैं। दोस्तों ये जो सफ़ेद धब्बे हैं इनके कारण भी रेफ़र कर दिया जाता है। अगर हम जानते हैं कि ये सफ़ेद धब्बे क्या हैं, दोस्तों मेडिकल लैंग्वेज में इसकी बात करते हैं तो ये है टेम्पेनोस्क्लेरोसिस, यानी जो हमारे कान का जो मिडल स्ट्रक्चर है पर्दे का, वहाँ पे कैल्शियम डिपोजिशन होने के कारण जो है हमारे को बाहर की तरफ से जो है वो हमारे को जो है इसमें वाइट वाइट पैचेस दिखते हैं, जिनको टेम्पेनोस्क्लेरोसिस बोला जाता है, और इसके कारण भी जो है वो रेफ़र कर दिया जाता है। आ, दोस्तों अगर हम दोनों की बात ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो दोनों का ट्रीटमेंट संभव है, हंड्रेड परसेंट संभव है, बट वो अच्छी टेक्निक से होना चाहिए। वो टेक्निक से होना चाहिए जिससे हमारे को क्या है कान में चीरा नहीं लगे, इंसिजन नहीं लगे और स्कार नहीं बने। क्योंकि अगर आपने इसको ठीक भी करा लिया, आपने कान के अंदर आपके स्कार बन गया, आपका जो है छेद भी ठीक हो गया, आपका जो है सफ़ेद दाग भी ठीक हो गया, तो आपका जो उद्देश्य है आर्मी में जाने का वो वापस आपको रेफ़र कर दिया जाएगा। इसलिए इस चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों दूसरी जो इम्पोर्टेंट ऑर्गन है nose, nose के रिगार्डिंग जो है वो भी आपको बहुत बार रेफ़र कर दिया जाता है, क्योंकि nose हमारा एक प्राइमरी ब्रीदिंग का ऑर्गन है। इसलिए आर्मी में आपको वहाँ पे फिजिकली फिट रहना ज़रूरी होता है, आपका जो है ब्रीदिंग का सिस्टम ठीक होना चाहिए। अब nose में दोस्तों जो आपको रेफ़र किया जाता है वो दो कारण से मोस्ट कॉमन किया जाता है। जो कॉमनेस्ट रीजन जो हमारे को देखने को मिलता है वो है डीएनएस। अब दोस्तों क्या होता है ये डीएनएस? हमारा जो nose को हमारे गॉड ने जो बनाया उसके बीच में एक पतली बोन होती है, सेप्टम होता है, जो nose को दो इक्वल सिमेट्रिकल पार्ट में डिवाइड करता है और हमें दोनों तरफ से इक्वल ब्रीदिंग होती है। बहुत बार कुछ यंगस्टर्स में दोस्तों ये सेप्टम है वो मिड लाइन में नहीं होके ये आइदर राइट साइड में होगा या लेफ्ट साइड में नहीं होगा, बेसिकली वो डेविएटेड होगा मिड पार्ट से, that we call the deviated nasal septum DNS, जिसको डीएनएस के कारण रेफर दिया है, नाक के पर्दे के कारण रेफर दिया है, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारे नाम से इसको जाना जाता है। बहुत बार क्या होता है कि वो पीछे हमारा सेप्टम सही होता है, बट आगे का जो है सिरा, ओनली आगे का जो ये पार्ट है सेप्टम का, वो यूँ होता है। तो अगर आप यूँ देखोगे तो वो एक तरफ आपको दिखाई देगा, तो उसके कारण जो है नेजल आपको ब्लॉकेज फील होने लग जाता है।
इसके कारण आपको रेफर दे दिया जाता है। दोस्तों डीएनएस हो, आगे का कॉडल सेप्टम डेविएशन हो, इन सब का जब रेफर आपको दे दिया जाता है तो उससे घबराना नहीं चाहिए। हंड्रेड परसेंट उसका ट्रीटमेंट है, बट वो भी एंडोस्कोपिक और अच्छी टेक्निक से होना चाहिए। एंडोस्कोपिक और अच्छी टेक्निक से उसमें सेप्टोप्लास्टी, दोस्तों एंडोस्कोपिक सेप्टोप्लास्टी एक सर्जरी होती है। उस सर्जरी के माध्यम से जो हमारा सेप्टम है, जो एक्सिस पार्ट में बढ़ा हुआ है, उसको ट्रिम कर दिया जाता है और रेस्ट ऑफ पार्ट को मिड लाइन में जो है एग्जैक्ट उसको फिक्स कर दिया जाता है, जिससे जब वापस हमारा मेडिकल होता है, क्योंकि वो आर्मी में यहाँ पे आपको यूँ करके देखा जाता है, वो आपका सेप्टम इस हमारे नाक के पार्ट के पीछे एग्जैक्ट होना चाहिए। इसमें भी दोस्तों एक ध्यान देने योग्य बात यह है कि बहुत बार क्या होता है कि जब चिकित्सक को उसका प्रॉपर तरीके से नॉलेज नहीं होता है तो जो आगे का जो पार्ट है उसको वो क्या ट्रिम करके निकाल देते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं कराना, क्योंकि आगे को उसको ट्रिम करने से आपको छः या आठ महीने बाद नाक आपका नीचे आ जाता है तो वो कॉस्मेटिकली अच्छा नहीं लगता। इसलिए उसको उस टेक्निक से कराना चाहिए जिसमें वो nose हमारा ड्रोपी नहीं हो, नहीं तो आपको कॉस्मेटिकली वो nose की एक डिफॉर्मिटी विकृति डेवलप हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जो रेफ़र की जाती है वो दूसरी चीज़ है नाक में साइनोसाइटिस के कारण पॉलिप हो जाना। अगर किसी के नाक के अंदर जो है रसोली या पॉलिप है तो उसके कारण भी वो रेफ़र दे दिया जाता है। तो उसको जब रेफ़र दिया जाता है तो उसका भी एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी के माध्यम से उसको ठीक कर दिया जाता है। तो ये है दोस्तों EAR और nose के रिगार्डिंग। थ्रोट में जो है आर्मी में रेफ़र बहुत कम दिया जाता है, या तो किसी को टंग टाई हो यानी आपकी जीभ बाहर नहीं निकलो तो भी उसको रेफ़र दिया जाता है, बट अमूमन ये बहुत कम होती है, या किसी के बहुत बड़े बड़े कोई टॉन्सिल हो उसके कारण दिया जाता है। सो ये बहुत कम होते हैं कंपेरेटिव EAR और nose की जो है अपेक्षा में। सो दोस्तों these information regarding ENT referral point uh, for a army aspirant, I think this information is really useful for you. You can share your family, friends and colleagues just to create awareness for the army um, aspirant ENT referral point. Thank you.